हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे yasho industry के बारे में, जिसके प्रमोटर ने कमाल का धमाका करने की तैयारी दोस्तों स्टार्ट कर दी है और आने वाले समय में yasho industry के share में आपका पैसा काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर एक कंपनी बनाकर देने वाली है। अभी यहाँ पर आप सभी के माइंड में ये सवाल तो ज़रूर आता होगा कि सर इस कंपनी में ऐसा क्या हो रहा है और क्या कमाल का धमाका प्रमोटर ने किया, वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। पॉइंट टू पॉइंट अंडरस्टैंडिंग करना है। एक्चुअली कंपनी के अंदर जो कंपनी के मालिक है यानी जो प्रमोटर है वो क्या चेंजेस लेकर आ रहे हैं और उसका किस तरीके से आने वाले समय में हमें इम्पैक्ट देखने को मिलेगा और स्टॉक भी हमें रिटर्न क्यों कमा कर दे सकता है, उसके पीछे के भी वाई जो है वो मैं आपको आज क्लियर करूंगा। पहले मैं बिजनेस के बारे में यहाँ पर कुछ डिटेल बताना चाहूँगा और उसके बाद में कंपनी के प्रमोटर ने जो चेंजेस किए हैं, बिजनेस के अंदर भी क्या एक्टिविटी चल रहे हैं और मैनेजमेंट भी किस तरीके से धमाके की तैयारी कर रहा है, वो भी यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना एंड दोस्तों कमेंट बताना कोई क्वेश्चन या क्वेरीज आपके माइंड में यहाँ पर हो तो। यहाँ पर हम दोस्तों कंपनी के बिजनेस पोर्टफोलियो की बात करें तो इसके पास यहाँ पर वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट अवेलेबल है। yasho industry आपको यहाँ पर ऐसा लगता होगा कि कोई केमिकल बनाकर ये कंपनी बेचती होगी, ऐसा नहीं है। इसके पास बहुत अच्छे बिजनेस क्लाइंट है। मैं बिजनेस के क्लाइंट भी बताने वाला हूँ, साथ ही इनका बिजनेस भी यहाँ पर हम देखने वाले हैं, जिससे हमें पता चलेगा कि इसका फ्यूचर किस तरीके से ब्राइट है। अभी यहाँ पर दोस्तों जितने भी पर्सनल केयर से रिलेटेड ऑयल वगैरह कॉस्मेटिक जो होते हैं उसके अंदर स्किन केयर और ओरल से रिलेटेड यहाँ पर हम टूथपेस्ट पाउडर की बात करें, माउथ वॉश की बात करें या बहुत से अलग-अलग जो चीज़ें हैं उससे रिलेटेड एक कंपनी मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है। आइसक्रीम से रिलेटेड भी यहाँ पर इस कंपनी के केमिकल प्रोवाइड होते हैं। अभी यहाँ पर हम और भी कुछ industries देखें, जैसे कि जो कुकिंग ऑयल होता है जिसे एडिबल ऑयल कहा जाता है, वो एनिमल फीड से रिलेटेड भी यहाँ पर न्यूट्रिशन, विटामिन से रिलेटेड ये सभी जो खाने पीने के आइटम है उसके अंदर भी ये कंपनी के केमिकल यूज़ होते हैं। अभी एनिमल का जो यहाँ पर जो भी हम यहाँ पर कह सकते हैं फूड का जो भी यहाँ पर क्वालिटी फूड या उनके लिए न्यूट्रिशन सब कुछ मेंटेन कर कर जो बनाते हैं कंपनीज, उनके लिए ये कंपनी केमिकल प्रोवाइड करती है। अभी रबर इंडस्ट्री की बात करें तो रबर इंडस्ट्री के अंदर ये टायर रहने दो, ऑटोमोबाइल कंपोनेंट्स की बात रहने दो या वैरायटी ऑफ यहाँ पर जो चीज़ें रहती है, आप यहाँ पर उनके नाम पढ़ सकते हैं, क्या-क्या कंपनी बनाकर बेचती है और क्या-क्या कंपनी के पास अवेलेबल है बोलकर। अब नेक्स्ट लेवल पर जैसे हमने यहाँ पर बिजनेस के अंदर तो देखा है कंपनी के, देखिए जो रबर सेगमेंट है उसके अंदर 87 प्रोडक्ट है और दूसरा जो यहाँ पर फूड से रिलेटेड जो सेगमेंट है उसमें 5 है एंड यहाँ पर अरोमा जो केमिकल सेगमेंट है उसमें 13 टाइप के यहाँ पर प्रोडक्ट कंपनी सेल करती है। एंड मैं आपको ये बताना चाहूँगा इनके पास जो बिजनेस वर्टिकल्स है वो 5 है, उसके साथ टोटल प्रोडक्ट यहाँ पर कंपनी के पास 148 अवेलेबल है। एम्प्लॉयज़ की बात करें तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर इनके एम्प्लॉयज़ 30 एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उसके ऊपर। एंड पूरे कुल मिलाकर एम्प्लॉयज़ देखेंगे तो लगभग 600 यहाँ पर 60 के करीब एम्प्लॉयज़ हैं। एंड कस्टमर्स देखेंगे इंटरनेशनल लेवल पर और यहाँ पर इंडिया के अंदर भी ये कंपनी वैल्यूएबल बिजनेसेस में आती है। देखिए फूड का बिजनेस बहुत वैल्यूएबल है क्योंकि ये एनी कंडीशन चलने वाला है। 200 कस्टमर्स है और 50 से भी ज़्यादा देशों में इनका बिजनेस चलता है और रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर इनके 2 सेंटर आपको दिखाई देंगे। एंड दोस्तों इसकी कैपेसिटी की बात करें तो 12,500 मैट्रिक टन ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है। अब बात होगी क्लाइंट के बारे में, इनके कस्टमर कौन है, तो देखिए यहाँ पर डाबर इंडिया, साथ ही एचपी जो यहाँ पर कंपनी पेट्रोलियम से रिलेटेड, और यहाँ पर आप इंडियन ऑयल देख सकते हैं, कैवा है, अदानी विल्मर जो कुकिंग ऑयल का मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, सेट लिमिटेड यानी जो टायर का बिजनेस करती है, अपोलो टायर ये भी टायर की कंपनी, एमआरएफ जैसी कंपनी इनकी क्लाइंट है, कोलगेट कंपनी क्लाइंट है। आप यहाँ पर चाहे तो और भी क्लाइंट के नाम देख सकते हैं। ये तो कुछ क्लाइंट यहाँ पर पर्टिकुलर बताए हैं, और भी ऐसे कंपनीज इनके पास बहुत सारे हैं जो इनके बिजनेस के अंदर वैल्यू ऐड करते हैं। और मैं आपको और सेगमेंट कंपनी के बारे में बताना चाहता हूँ। मैंने जो अभी रबर तक आपको बताया और इसके बाद में मैं क्लाइंट पर आ गया, बट और दो बिजनेसेस है कंपनी के पास। लुब्रिकेंट, लुब्रिकेंट जो यहाँ पर जितने भी, अ, यहाँ पर जो पेट्रोल या जितने रिफाइनरी के काम करते हैं उनके अंदर से जो लुब्रिकेंट आता है उससे यहाँ पर जो इंजन से रिलेटेड जो ऑयल होते हैं, मेटल वर्किंग जो यहाँ पर ग्रीस वगैरह जिसे कहते हैं, वो सभी चीज़ें ये कंपनी बनाती है। टेक्सटाइल industries के लिए भी जो यहाँ पर यूजेबल चीज़ें हैं वो कंपनी प्रोवाइड करती है। स्पेशलिटी केमिकल की बात करें तो उसके अंदर आता है दोस्तों पेंट सेक्टर। पेंट सेक्टर के अंदर यहाँ पर जो स्पेशलिटी सेगमेंट है उसमें 21 प्रोडक्ट कंपनी देती है। एंड जो मैंने जैसे बताया लुब्रिकेंट में यहाँ पर 22 टाइप के प्रोडक्ट इनके पास यहाँ पर अवेलेबल है। तो ऐसे सभी कंपनीज इनके क्लाइंट देखने को मिलेंगे आपको। एपीआई मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड भी देख लेना, जो बल्क ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग करते हैं यानी जो मेडिसिन से रिलेटेड बिजनेस करते हैं वो एग्रोकेमिकल के सेगमेंट में आने वाले कंपनीज, ऐसे मल्टीनेशनल और ज़बरदस्त कंपनीज क्लाइंट हैं। यहाँ पर प्रिंटिंग, इंक से रिलेटेड, कोटिंग से रिलेटेड, पेंट से रिलेटेड, फैब्रिकेशन से रिलेटेड बहुत से सभी चीज़ें जो यहाँ पर एक कंपनी बनाते हैं वो इनके क्लाइंट आपको नज़र आएंगे। तो ये बात बिजनेस की हो गई। अभी बात करेंगे प्रमोटर तरफ से क्या धमाका हुआ है उसके बारे में भी थोड़ा मैं जियोग्राफिक एरिया भी आपको बताता हूँ कंपनी के रेवेन्यू के अंदर। अभी यहाँ पर आप देखेंगे तो इंडिया से आता है कंपनी का 34%, यूएसए से आता है कंपनी का, आप सभी को ये रेवेन्यू देखना चाहिए, इकतीस परसेंट, यूरोप से आता है तेईस और बाकी का यहाँ पर आता है दोस्तों जो ट्वेल्व परसेंट। ये क्या है, जो रेवेन्यू आता है कंपनी का उसके बारे में डिटेल। अब बात करेंगे कंपनी के अंदर जो प्रमोटर के एक्टिविटीज़ है उनसे रिलेटेड। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों प्रमोटर तरफ से जो एक्शन लिए गए उनके बारे में। तो एक्शन क्या है, तो इनसाइडर ट्रेडिंग, यानी कि खुद कंपनी के जो डायरेक्टर जो है उनके तरफ से यहाँ पर आप कह सकते हैं कि मई महीने में 11 मई 2023 यानी मार्च का क्वार्टर ख़त्म होने के बाद में मई महीने के अंदर उन्होंने 4530 राउंड फिगरली शेयर खरीदे सोलह सौ रुपये के प्राइस पर। एंड ऐसा ही स्टेक देखना यहाँ पर मार्च महीने में ये 28 मार्च को प्रमोटर एंड डायरेक्टर तरफ से 2000 यहाँ पर 500 शेयर खरीदे गए हैं 1900 रुपये के प्राइस पर। तो इस तरीके से इस कंपनी के अंदर आप देखेंगे मार्च 2022 की बात हो रही है। अभी यहाँ पर उसके बाद में ये मैं आपको ये पूरा डाटा बता रहा क्यों हूँ, देखिए थोड़ा याद रखना क्या चल रहा है। ये मार्च 2022 यहाँ तक तो आप समझ रहे हैं कि प्रमोटर ने स्टेक खरीद कर रखा, ये जो प्राइस लेवल है ये पहले के है, बट कमाल की बात कहाँ पर आई है और मैं क्यों फोकस इनके ऊपर करने के लिए कह रहा हूँ उसको थोड़ा समझिए। 11 मई 2023 की बात हो रही है, अभी फ़िलहाल माल उठाया है, यानी कि कंपनी में आने वाला समय ब्राइट है और आप सभी को इस पर नज़र रखनी चाहिए। एंड दोस्तों जैसे यहाँ पर हम कंपनी के फंडामेंटल की बात करें तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि कंपनी के जो यहाँ पर प्रमोटर है उनके पास काफ़ी अच्छी क्वालिटी वाले यहाँ पर आपको होल्डिंग की डिटेल्स देखने को मिलेगी। 71% नॉट बैड, बहुत अच्छा यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न है। जितना प्रमोटर के पास रहेगा उतना अच्छा रहता है क्योंकि वो कॉन्फिडेंट है अपने बिजनेस के बारे में। और बाकी का 28% पब्लिक के पास है, इसके अंदर बड़े निवेशक भी है। यहाँ पर हम कह सकते हैं आशीष कचोलिया जी उनके पास भी स्टेक है। ऐसे काफ़ी बड़े निवेशक के पास yasho industries का स्टेक है। और इस कंपनी को हल्के मत लेना, मैं आपको अभी भी कहूँगा, क्योंकि इसका फ्यूचर ब्राइट क्यों है उसके पीछे मेरे पास रीज़न है।
और वो है देखिए फर्स्ट ये कंपनी है सिर्फ 2000 करोड़ के करीब की, उससे भी छोटी कंपनी है मार्केट कैप में। इसमें पोटेंशियल बहुत है ग्रोथ कर कर दिखाने का। अभी तक इसने कोई भी बोनस प्लेट ये जो यहाँ पर नहीं दिया है, बोले तो ग्रोथ बहुत ज़्यादा है। एंड पी रेशियो के मामले में ये स्टॉक मॉडरेट चल रहा है और इसका पी रेशियो क्यों देखना चाहिए और कंपनी के अंदर जो दो फैक्टर देखते हैं यहाँ पर हम रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए वो पी रेशियो से ज़्यादा है बोलकर निवेश करने में फ़ायदा नज़र आता है। एंड रिटर्न ऑन इक्विटी के बाद में अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें दोस्तों वो भी 22 का है। ये कुछ चीज़ें हैं जो मुझे यहाँ पर लगता है कि वैल्यूबल है, जिनका फ़ायदा आने वाले समय में ज़रूर होता है। ये चीज़ें देखकर ही तो यहाँ पर हमें मल्टी बैगर मिलते हैं। आप यहाँ पर आपके डिसीजन प्रॉपर तरीके से ये जो डिटेल्स है उनको अंडरस्टैंडिंग कर कर ले सकते हैं। और हम अगर yasho industry के बैलेंस शीट वगैरह की बात करें उससे पहले मैं आपको ये भी दिखाता हूँ कि आशीष कचोलिया जी के पास कितना स्टेक है। देखिए आपके आगे ही स्टेक है और आपको नज़र भी आ जाएगा। तो लगभग चार लाख पंचावन हज़ार तीन सौ चौरानवे शेयर उनके पास है अभी yasho industry के, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और कितने करोड़ का माल उठाया है तो 78 करोड़ का यहाँ पर माल यहाँ पर निवेशक ने उठाया है, जिनके बारे में यहाँ पर हम देख रहे हैं। तो I hope आप समझ रहे हैं क्या-क्या हो रहा है और किस तरीके से आपको अपने डिसीजन लेने चाहिए इस कंपनी के अंदर। और जैसे मैंने अभी आपको डिटेल बताया उसी के साथ अगर आप यहाँ पर और भी चेक करना चाहते हैं, देखिए आशीष कचोलिया जी है जिनके पास अभी भी स्टेक है और शेयर होल्डिंग उन्होंने बढ़ाई है, पर क्वार्टरली उन्होंने स्टेक इस कंपनी में बढ़ाया है। और यहाँ पर आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा, पहले उनके पास सिर्फ 2.55 स्टेक था, अभी वो 3.99 लगभग 4% स्टेक कर दिया। तो क्यों इतना बड़ा यहाँ पर माल उठा रहे बड़े निवेशक, कोई ना कोई वजह है और इसका फ़ायदा आपको यहाँ पर लेना आना चाहिए। और बैलेंस शीट की बात करें yasho industry के, तो इस कंपनी की बैलेंस शीट भी अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग है। और इसके अंदर जैसे कर्जे की बात करें तो कर्जा थोड़ा दिखाई देता है, वो कर्जा देखिए कितना है वो आपको पता होना चाहिए। सिर्फ यहाँ पर 157 करोड़ का लॉन्ग टर्म का कर्जा है। और कंपनी के पास अगर कैश की बात करें तो कैश भी अच्छी है, थोड़ा बहुत यहाँ पर कंपनी कैश लेकर चल रही है वो 13 करोड़ की। यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कैश के बारे में, ये देखिए 13 करोड़ अभी फ़िलहाल। तो इस तरीके से yasho industry का परफॉर्मेंस है। अब बात करेंगे स्टॉक से रिलेटेड, तो yasho industry का शेयर 1718 पर चल रहा है और इसके रिटर्न देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। इसने एक साल में 12% का रिटर्न कमा कर दिया है फ्लक्चुएशन के बाद, बट एक्चुअली ग्रोथ आप देखेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे। इस स्टॉक ने जो 5 सालों में रिटर्न कमा कर दिया हुआ है चौदह सौ, पंद्रह सौ परसेंट का। बहुत वैल्यूबल कंपनी है, अभी भी ये स्टॉक डिस्काउंट में ही चल रहा है, अब इसका फ़ायदा ले सकते हैं।
दो हज़ार उन्नीस सौ रुपये के करीब चलने वाला शेयर है यशो इंडस्ट्री का। इसके ऊपर नज़र रखना हमारा काम है। थोड़ा फ्लक्चुएशन चल रहा है मार्केट में, सिचुएशन ख़राब है बोलकर, और थोड़ा यहाँ पर प्रेशर भी है, इनका इंटरनेशनल भी बिजनेस है बोलकर ही है। तो आप नज़र रखिए, जैसे आपको मौका मिले वैसा आप इसके बारे में सोच सकते हैं। Thank you so much. Video अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.